जय जिनेन्द्र बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज गुरुवार और राहु काल दोपहर डेढ़ बजे से तीन बजे तक रहेगा। इस बीच में हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, राजनेता से लाभ मिल सकता है, प्रयास करोगे तो अवश्य सफल होंगे। क्या करें? श्री मंदिर जी में यथासंभव दान अवश्य दें। वृषभ राशि वाले, पुरानी चिंता दूर होगी, रुके कार्य भी बनेंगे। क्या करें? श्री श्रेयांसनाथ जी का चालीसा पढ़ें। मिथुन राशि वाले, घर में खुशियां आएंगी, दिन अच्छा है। क्या करें? अगर किन्नर दिखाई दें तो उन्हें यथासंभव दान दें। कर्क राशि वाले, मन प्रसन्न रहेगा, सेवकों से तालमेल बैठाएं। क्या करें? ज़्यादा से ज़्यादा समय आज मौन रहें। सिंह राशि वाले, खरीदारी से फायदा होगा, नई जिम्मेदारी भी मिलेंगी। क्या करें? दोस्तों को गिफ्ट भेंट करें। कन्या राशि वाले, अनावश्यक दौड़ हो सकती है, लंबी दूरी की यात्रा से बचें। क्या करें? पीला रुमाल अपने पास रखें। तुला राशि वाले, ग्रह अनुकूल हैं, नया कार्य आरंभ कर सकते हैं। क्या करें? एक बार नमो सिद्धानम की माला फेरें। वृश्चिक राशि वाले, पदोन्नति के चांस, टीका टिप्पणी से बचें। क्या करें? श्री संभवनाथ जी का चालीसा दो बार पढ़ें। धनु राशि वाले, लेन देन में सावधानी रखें, सड़क पर भी सावधान रहें। क्या करें? लीची का त्याग रखें, लीची का परहेज करें। मकर राशि वाले, अचानक परेशानी आ सकती है, सुनी हुई बातों में बिल्कुल ना आए। क्या करें? ब्रेड पिज़्ज़ा बर्गर का एक दिन का त्याग रखें। कुंभ राशि वाले, लंबी योजना में निवेश का दिन, लाभ का भी अच्छा अवसर। क्या करें? घर पर लौटते समय खाली हाथ प्रवेश ना करें, कुछ ना कुछ लेकर अवश्य आएं। मीन राशि वाले, अनजान से दोस्ती से बचें, आज दिन कमजोर है। क्या करें? ओम ह्रीं श्री नेमिनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें।
राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। आज की सलाह में ध्यान रखें, प्रयास करें, अगर आपके घर पर कोई भी अतिथि आता है तो उसे भोजन अवश्य कराएं। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो एक ब्राह्मण को भोजन कराने की व्यवस्था करें। अगर आप लंबे समय तक ऐसा करेंगे तो इससे आपका गुरु ग्रह बहुत बलवान होगा। और मैं आपको बता दूं, नौ ग्रहों में सुख शांति समृद्धि देने वाला अगर कोई ग्रह है तो वो गुरु ग्रह होता है। तो हम किसी ब्राह्मण को या अपने गुरु को या घर आए अतिथि को प्रयास करें भोजन अवश्य कराएं। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है अनीता जैन जी ने बरेली से। लिखते हैं, गुरुजी शादी को सात साल हो चुके हैं, एक एक दिन रो रो कर व्यतीत हो रहा है, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि भविष्य क्या होगा और हम क्या करें। देखिए अनीता जी, अगर हम आपकी केवल आपकी कुंडली की बात करें तो थोड़ा सा वैवाहिक जीवन को लेकर आपकी कुंडली कमज़ोर है। आपको तीन उपाय लंबे समय तक करने पड़ेंगे। पहला, चांदी के गिलास में पानी भरकर रखें, उसी से पानी पिएं। नंबर दो, एक अच्छी क्वालिटी का मून स्टोन रतन लेकर चांदी में मढ़वाकर सोमवार के दिन गले में धारण करें। और तीसरा, शाम के समय श्री चंद्रप्रभु चालीसा तीन बार पढ़ें। अगर आप ऐसा करेंगे तो धीरे धीरे आपको एक परिवर्तन दिखाई देगा और आपकी समस्या काफ़ी हद तक समाप्त हो जाएगी। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।